हलो दोस्तों मेरा नाम विलीद अगरवाल है याद है पिछले वीडियो में आपको एक class पताई थी employee के नाम से उस class में एक property थी employee id के नाम से और एक method था show employee id के नाम से इसी code में मैं थोड़ा सा cut और paste करूँगा और आपके सामने एक नया example आ जाएगा देखे मैं एक और class form करने जा रहा हूं let assume company यहाँ पर मैंने class का name company लिया है और इस class के अंदर मैं इस main function को cut करके paste कर दुगा आपको नहीं लगता है दोस्तों कि यहाँ पर मैंने एक बहतर तरीके से code को manage किया है यह class सिर्फ और सिर्फ properties और methods को रखे हुए जबकि इसको access किया जा रहा है एक दूसरी class की मदद से देखिए इस class की मदद से मैं ऐसी कई classes के object को declare करगे access कर सकता हूं तो better management के लिए मैंने यहाँ पर दो different classes बनाई है अब एक बात यहाँ पर गौर करने की है कि इस program को हम किस नाम से save करेंगे तो दोस्तों यहाँ एक बात याद रखिए कि जिस class के अंदर main function होता है हम program को file को उसी के नाम से save करते हैं तो देखिए save करते हैं यहाँ पर फिसली file को employee के नाम से save किया था इसको हमें company के नाम से save करना पड़ेगा तो हम इसे company.java के नाम से save कर रहे हैं देखिए दोस्तों compile करने से पहले मैं आपको देखा दो कि हमारे इस folder में कितनी files हैं आपके सामने यहाँ दो file हैं एक company.java और एक employee.java मैं यहाँ पर compile कर रहा हूँ company.java को compile करते हैं Java से ही company.java जरह देखें कितनी file बनी देखें employee.java तो पहले से बनी थी लेकिन जब हमने company.java को compile किया तो आपके सामने दो extra files नजर आ रही है एक company.java और एक employee.java यहाँ यह बात बहुत ध्यान देने की है कि जितनी भी हम classes Java के अंदर बनाते हैं उन सब की separate .class file भी बन जाती है लेकिन वही .class file run हो पाती है जिसके अंदर main function होता है तो जरह हम यहाँ पर पहले company.java को run करते हैं हमारा answer आ गया 5 इसके बाद employee.class को run करते हैं तो आपके सामने यह एक error prompt कर रहा है क्योंकि इसके पास main function नहीं है तो दोस्तो हमने इस video से यह जानने कोशिश की कि बड़े code को कैसे break किया जाता है एक से ज्यादा हम class कैसे बना सकते हैं और एक class के members को दूसरी class के अंदर किस प्रकार access कर सकते हैं दोस्तों वीडियो के अगले अंक में एक और बहुत मज़ेदार example में आपको देने वाला हूं कि inner classes को कैसे form किया जाता है तो देखना ना भूलें मेरा अगला वीडियो थैंक्यू झालें